हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरी यूट्यूब चैनल touch exam में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। हम इस वीडियो का टॉपिक सबसे पहले बता देना चाहता हूँ। हम इस वीडियो में बात करेंगे, वो हम बात करेंगे Intermediate सेक्शन में वैसे कैंडिडेट का जिनका अप्लीकेंट कोड यानी कि आपका अप्लीकेंट कोड जो यहाँ पर आपको दिया गया था, जैसे कि आप ऑनलाइन किए होंगे तो उन सभी लोगों का जिनका जिनका यहाँ पर फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट इक्कीस से तेईस सेशन में सिलेक्शन हुआ है, उन सभी लोगों के लिए अब यहाँ पर Admission कैसे लेंगे उस पर ये हम वीडियो में पूरी तरह से बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके पास अगर डॉक्यूमेंट नहीं है, आपके पास अगर टीसी नहीं है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, तो हम इस वीडियो में पूरी तरह से बात करेंगे कि आपको यहाँ पर कैसे Admission लेना है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर Admission लेने के लिए सबसे पहले इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आना पड़ेगा, जिनका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, या तो डायरेक्टली आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ सकते हैं गूगल क्रोम या फिर कोई भी वेब ब्राउजर के हेल्प से, ठीक है। जैसे यहाँ पर आएंगे आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे ही आप Admission लिए थे उसी प्रोसेस से लॉगिन करने के बाद वहाँ पर चूज़ का एक ऑप्शन होगा, वहाँ पर चूज़ में आपको Admission, टेक Admission का ऑप्शन होगा, वहाँ पर जाएंगे। आपको बता दें यहाँ पर साइंस के लिए लगभग ट्वेंटी फोर, आर्ट्स, आर्ट्स के लिए लगभग ट्वेंटी फोर थाउजेंड फ़ी रखा गया है, और फिर अगर साइंस की बात करें तो यहाँ पर twenty five to twenty six thousand अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से रखा गया है। तो आप वहाँ पर देख लीजिएगा, वो हम कंफर्म आपको नहीं बता रहे कि फ़ीस क्या है इसका, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर Admission लेने के लिए यहाँ पर देखिए इनके तरफ से एक Admission नोटिस निकाला गया है, ठीक है। सेशन यहाँ पर आपका जो है बीस तेईस के लिए एक नोटिस निकाला गया है। तो क्या है नोटिस, हम इस वीडियो में वही बात करेंगे। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, हम इस वीडियो में पूरी तरह से आपको बताएंगे, ठीक है। पैनिक नहीं होइएगा। और आपको बता दें ये वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है जो भी कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है उन सभी के लिए, ठीक है। आपको यहाँ पर बता दें Admission for session 21-23 intermediate section first year intermediate arts commerce science तीनों के लिए हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। The candidate of first selection list must complete the admission process through R E G dot S X C R A N I dot O R G, जिनका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां पर क्लिक करके जाकर Admission अपना ले लेंगे by twelve P M midnight, midnight twenty one August two thousand twenty one. आपको बता दें यहाँ पर जो आपका डेट रखा गया वो इक्कीस अगस्त तक ही रखा गया, ठीक है। अगर आप इक्कीस अगस्त तक Admission नहीं लेते हैं तो फिर आपका Admission नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है सेकंड मेरिट लिस्ट भी जारी करना है कॉलेज के तरफ से। अगर आप Admission नहीं लेते हैं इक्कीस अगस्त तक तो फिर आपको बाद में पेमेंट का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा और आपका सीट जो आपको दिया गया है वो सेकेंड लिस्ट में किन्हीं को प्रोवाइड कर दिया जाएगा या फिर उनके नाम से अलाउड कर दिया जाएगा, ठीक है। ये बात को ध्यान रखिएगा। तो आपके पास टाइम है बारह बजे रात तक, ठीक है, इक्कीस सेप्ट-, इक्कीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक, यानी कि आज आपका उन्नीस तारीख हो गया, ठीक है। आपके पास बीस तारीख और फिर इक्कीस तारीख, आपके पास दो दिन का टाइम है, आप इसी के बीच कर लीजिए, ठीक है।
आप देखिए यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट की बात बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं कि मेरा जो डॉक्यूमेंट है वो अभी कॉलेज से नहीं मिला ओरिजिनल, तो इस केसेस में क्या करें। Admission लेने से पहले आपको वहाँ पर बहुत सारे फाइल्स अपलोड करने पड़ते हैं, जैसे कि आपका caste certificate, admit card, marksheet, migration, provisional, उसके बाद रिजर्वेशन के लिए जो है वो, ठीक है। आपके पास अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या करेंगे वो देखिए। The following document will be required at the time of admission. आप जब Admission लेंगे ऑनलाइन, ऑनलाइन ही आपको Admission लेना, ऑनलाइन ही इनका फ़ी पे करना है, तो वहाँ पर आपको कौन कौन सारे डॉक्यूमेंट आपको देना है वो देखिए। फर्स्ट में आपके पास है जो ऑप्शन है वो है स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट यानी कि टीसी, ठीक है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या एसएलसी जो भी हम बोलते हैं, या सीएलसी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, वो आपका टेंथ क्लास का होना चाहिए। ओरिजिनल आपको यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है। तो अगर आपके पास नहीं है तो क्या करेंगे वो हम आपको बाद में बताएंगे। कौन कौन सारे डॉक्यूमेंट देना है वो देख लीजिए। स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, दूसरा आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो कि टेंथ क्लास से मिलता है, सी में है आपका एडमिट कार्ड, टेंथ सर्टिफिकेट जो जेरोक्स होगा उसको आपको देना है, डी में है मार्कशीट जो कि टेंथ सर्टिफिकेट होगा, जेरोक्स आपको यहाँ पर देना है, ठीक है। ई में आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट क्लास टेन का जेरोक्स होना चाहिए, ठीक है, migration certificate class tenth xerox. और अगर अदर बोर्ड है, कोई स्टेट बोर्ड या फिर सेंट्रल बोर्ड जैसे सीबीएसई या फिर उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश या दूसरे बोर्ड्स है, तो उन सभी को माइग्रेशन यहाँ पर देना पड़ेगा। ऐप में प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो टेंथ क्लास का होगा वो भी आपको जेरोक्स देना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट है कास्ट सर्टिफिकेट जो कि S C S T B C one B C two को देना है, if applicable तो आपको यहाँ पर जेरोक्स प्रोवाइड करना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका एच में बैप्टिज्म सर्टिफिकेट is applicable, जो भी यहाँ पर बैप्टिज्म का यहाँ पर रिजर्वेशन लिए वो सभी को देना है, जो नहीं लिए उसको यहाँ पर नहीं देना है। उसके बाद आधार कार्ड जेरोक्स यहाँ पर प्रोवाइड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बता दें आपको अगर ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, ठीक है, अगर आपके पास मान लीजिए कि नहीं है आपके पास, तो देखिए क्या होगा, मार्कशीट जो होगा वो जेरोक्स चाहिए, आप ऑनलाइन इंटरनेट से डाउनलोड कर लीजिएगा और कॉलेज के प्रिंसिपल या फिर स्कूल के प्रिंसिपल पे जाकर वहाँ स्टाम्प और सिग्नेचर करवाकर अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। आप अपलोड करेंगे तभी वो यहाँ पर Admission आप ले पाएंगे फाइनली, और अपलोड नहीं करेंगे तो फिर आप नहीं यहाँ पर ले पाएंगे। उसके बाद बता दें ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं आया तो आपको school leaving certificate, character certificate, उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ आपको नहीं मिलेगा। तो इस केस में क्या करेंगे देखिए आपको बता देता हूँ। आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे St Xavier College Ranchi, Ranchi के फॉर्म में, वहाँ पर जो आप जो लिखेंगे वो टू the principal को लिखना एप्लीकेशन, और आप वहाँ पर लिखेंगे इंग्लिश या हिंदी में किसी भी तरह हो सकता है, एज your wish आप लिख सकते हैं। आप वहाँ पे लिखेंगे कि अभी मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, स्कूल की तरफ से नहीं दिया गया है, ऐसा कुछ सब्जेक्ट रहेगा, और आप बोलेंगे कि हमको कम से कम टू मंथ का या फिर वन मंथ का टाइम दीजिए ताकि मैं अपने स्कूल से जब सर्टिफिकेट ले आऊँगा तो मैं फाइनली यहाँ पर ऑफलाइन वेरिफिकेशन के टाइम आपको वहाँ पर जमा कर दूंगा, ठीक है। आप क्या करेंगे, जैसे कि आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की जगह जो आपका जो रहेगा एप्लीकेशन आप उसी को वहाँ पर अपलोड कर देंगे, ठीक है। अब जो जो डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, मान लीजिए school leaving certificate, character certificate, अब मार्कशीट नहीं है, माइग्रेशन नहीं है, प्रोविजनल नहीं है, तो आप वहाँ पर सारे लिख दीजिएगा कि ये सारे मतलब कि सारा डॉक्यूमेंट को मेंशन कर दीजिएगा, ये सारा डॉक्यूमेंट मेरे पास अभी नहीं है, वो एप्लीकेशन में मेंशन होना चाहिए, तभी वो वैलिड माना जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिए नोट्स है, the selected candidate who do not have any any of the above mention original certificate can take provisionally admission. देखिए आपके पास यहाँ पर बोला गया जिन सभी के पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है वो क्या करेंगे, ठीक है। However they need to procedure all the required document original और xerox at the time of verification which will be done towards the end of September 2021। आपको बता दें अभी आपके पास नहीं है तो कोई नहीं, आपको फिर बाद में ओरिजिनल और एज वेल एज जेरोक्स जो है आपको वहाँ पर एंड ऑफ सेमेस्टर में जब ऑफलाइन वेरिफिकेशन होगा, वेरिफिकेशन के टाइम कॉलेज कैंपस में उस टाइम आपको देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है, failing this you will be disqualified and you and and your admission to intermediate course will be cancelled. अगर आप उस समय आप अगर डॉक्यूमेंट को नहीं दे पाइएगा तो फाइनली आपका Admission को कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। Keep all the document ready by September 20 2021। आपको बता दें, यहाँ पर बता दें आपको 20 सितंबर तक, 20 सितंबर तक आप सभी डॉक्यूमेंट को रेडी करके रखिएगा ताकि आपका वहाँ ऑफलाइन वेरिफिकेशन हो पाएगा। वहाँ पर डेट निकलेगा कि ये सारे कैंडिडेट आएंगे और यहाँ पर अपना वेरिफिकेशन करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ और है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो देखिए the photo the photo copy should be done from the original document. जो आपका फोटो कॉपी होगा वो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से होगा, ऐसा नहीं कि ऑनलाइन इंटरनेट से निकाले और आप वही डॉक्यूमेंट को यहाँ पर दे दे रहे हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर देख लीजिए, the document which are downloaded through internet should be attested by the school principal from where the candidate has appeared in class 10। आपको बता दें जो भी इंटरनेट से, जैसे कि आप मार्कशीट अगर डाउनलोड करेंगे, आप अपना टेंथ का मार्कशीट डाउनलोड करेंगे तो वो जो मार्कशीट होना चाहिए वो आपके, अ, जो पिछला टेंथ क्लास जहाँ से आप पास हुए वहाँ के प्रिंसिपल से वो आपका अटेस्ट होना चाहिए, ये बात प्रूफ है तभी आप उसको अपलोड करेंगे, ठीक है। मान लीजिए कि अभी पास आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है टेंथ का, ऑनलाइन जैक वाले यहाँ पर डाउनलोड करेंगे या सीबीएसई वाले तो उनका मार्कशीट होगा, उसको जेरोक्स करवा लेना है। स्कूल के प्रिंसिपल जहाँ से टेंथ आप किए थे, जो भी स्कूल में था, वहाँ पर जाकर आपको प्रिंसिपल से साइन करवा कर स्टैंप लगाकर आप अपलोड करेंगे, तभी वो डॉक्यूमेंट को वैलिड माना जाएगा, नहीं तो वो डॉक्यूमेंट वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। उसके बाद next, the candidate who belongs to CBSE, ICSE and other other state board must submit original migration certificate at the time of registration of Jharkhand Academic Council JAC. बता दें ये जो आपका कॉलेज है वो आपका पूरी तरह से जैक से एफिलिएटेड या कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बता दें जो भी कैंडिडेट सीबीएसई, आईसीएसई या other state board, other state board कहने का मतलब यहाँ पर Uttar Pradesh board, MP board, Bihar board या कोई भी अदर बोर्ड से या फिर आईसीएसई या फिर सीबीएसई के स्टूडेंट हैं, जैक वाले स्टूडेंट को छोड़कर, ठीक है, जैक बोर्ड से जो टेंथ पास किया उन सब किसी को माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। जैक के अलावा सीबीएसई, आईसीएसई या अदर स्टेट बोर्ड से पास हुए हैं तो उन सभी को ओरिजिनल माइग्रेशन सर्टिफिकेट देना at the time of registration of Jharkhand Academic Council, ठीक है। जब झारखंड एकेडमिक काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होगा, यानी कि जब कॉलेज से आपको मांगा जाएगा ओरिजिनल माइग्रेशन तो देना है, ठीक है। जैक वाले स्टूडेंट को नहीं देना है क्योंकि ये जैक टेंथ पास किया और ट्वेल्थ में भी जो है संजीवियर में Admission कराएंगे वो भी जैक से ही एफिलिएटेड है, ठीक है। इसके लिए वहाँ पर जैक वाले स्टूडेंट को कोई यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं देना है, जबकि यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट जैक वालों को मिलता है, वो चाहे तो दे सकते हैं, कोई इशू की बात नहीं है, ठीक है।
Otherwise they will not be able to appear in the intermediate first year promotion test 2022 which is conduct by JAC. यानी कि बता दें अगर आप माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं देते हैं C B S E, S C S E या अदर स्टेट बोर्ड वाले, उन सभी को यहाँ पर एकेडमिक ईयर 2022 में जो आपका जैक के तरफ से यहाँ पर प्रमोशन EXAM होगा फर्स्ट ईयर के लिए, वो उसमें आप अपीयर नहीं हो पा रहे। Similarly they need to have Aadhaar card for the registration process process to JAC, और वहाँ पर आपको आधार कार्ड भी देना है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए जब जैक के द्वारा मांगा जाएगा, ठीक है। ये आपका 17 अगस्त 2021 को निकाला गया है। मैं यहाँ पर वीडियो थोड़ा लेट बना रहा हूँ, इसके लिए सॉरी, ठीक है, आपसे मैं माफ़ी मांगता हूँ। यहाँ पर मैं प्रोसेस भी बता देता कि कैसे यहाँ पर अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट। तो मेरे पास जो है वैसे कैंडिडेट इस बार नहीं मिले कि यहाँ पर उन पर मैं वीडियो बना पाऊँ, क्योंकि यहाँ पर जो कैंडिडेट हमारे था वो नहीं यहाँ पर, अ, ऑनलाइन Admission लिया इस बार इस कॉलेज में, इसके लिए मैं यहाँ पर Admission के लिए प्रोसेस में वीडियो नहीं बना पाया, तो सॉरी फॉर दैट। आपको कोई इशू की बात नहीं, इसके बावजूद भी अगर कोई दिक्कत होता है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिए, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा, ठीक है। मैं फिर से एक चीज़ बोल रहा हूँ, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है इंटरनेट डाउनलोडेड, जैसे कि आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट है, रिजल्ट आपके पास होगा ऑनलाइन आप निकालिए, उसको जेरोक्स कराइए, प्रिंसिपल से स्टैम्प एंड सिग्नेचर कराइए, तभी आप उसको वहाँ पर ऑनलाइन अपलोड करिए, ठीक है। ऑनलाइन अपलोड जैसे ही करेंगे वहाँ पर अपना फीस कटाइए और फिर फाइनली Admission लीजिए। और जो सारे डॉक्यूमेंट नहीं है उन सारे डॉक्यूमेंट के लिए एक एप्लीकेशन लिखिए to the principal of St Xavier College Ranchi, Purulia road Ranchi, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है नीचे डॉक्यूमेंट जो जो नहीं है वो सारे वहाँ पर मेंशन करिए, और जो जो डॉक्यूमेंट जैसे कि आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट के जगह पे, माइग्रेशन सर्टिफिकेट के जगह पे, कास्ट सर्टिफिकेट के जगह पे आप वही सारे अपलोड करेंगे जो कि एप्लीकेशन में लिखा रहेगा, या एप्लीकेशन को ही सभी जगह अपलोड कर देंगे। जैसे कि मार्कशीट के, जैसे कि आप माइग्रेशन सर्टिफिकेट के जगह, उसके बाद आपको बता दें यहाँ पर और जो है आपका character certificate, provisional passing certificate, school leaving certificate, ये जगह के इस सारे जगह में आप यहाँ पर जो है अपना एप्लीकेशन को, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। और इसी तरह से अपना फाइनली Admission ले लीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को यहाँ पर संत Xavier College Ranchi में जिनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, वो फाइनली अपना Admission ले पाए। तो thanks for watching, have a nice day. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।